नमस्ते और वेलकम टो टीस एक्साइटिंग एपिसोड असप्तालोजी डीबंकिंग मिथालोजी आपकी भगदीता के विशेली कराए हैं अनासक्ती योग और योग को हम सभी को मालूम है आत्मा और परमात्मा के मिलन को योग बोलते हैं कि कब आत्मा परमात्मा से साक्षात कार करते हैं जबकि पास में ही रहते हैं दोनों एक ही साथ रहते हैं और आज इसके विशे में मैं और रामेश्वर जी मिश्वर जी पंकजी प्रॉफेसर रामेश्र पंकाजी के साथ डिसक्स करूँगा और उनको मेरे हमारे चानल पर वो ही इस वान देगे दार्शनिक, you can say. तो विदाव डिरेरेस वेलकम प्रॉफेसर रामेश्र मिर्श्र पंकाजी. वेलकम नमस्कार. नमस्कार. आटिस जी नमस्कार. आवा जा रही है, बिल्कुल ठीक आ रही है, तो यह अना सकती और आ सकती, सबको यह शब्दें बड़ा कॉमनली यूज़ करते हैं, लेकिन अना सकती योग, वो क्या होता है, उस पे थोड़ा सा बताईए. देखिए, इसमें, इसकी पूरी प्रिष्टभूनी को समझना आवश्यक है, गीता, हमारे जितने भी ज्ञान के ग्रंथ हैं, विशेष का जितने उपनिशत हैं, उनका निचोड है, इसलिए उसके महत्त में कहा गया है, सर्वोप निचोगावो, दोब्धा, गोपाल, लंगना, पार्थो, वत्सा, सुधीर, गोप्ता, जुब्धं, गीता, अम्रत, अम्रत, गीता, वो अम्रित है, जो उपनिशत रूपी गायों से, आर्जुन रूपी बच्छरे ने किया है, यानि सर्वोप निचोगावो, दोब्धा, गोपाल, लंगना, तभी उपनिशत गाये हैं, एक रूपक दिया गया है, और जो भर्वान स्वीक्रिष्ण हैं, वो गाये को दोने वाले हैं, उसका रस्ट, और उस रस्ट को पी कौन वहाँ हैं, उसको भुख्यत हैं, तो अर्जुन पी रहे हैं, अन्य लोग नहीं पी रहे हैं, और अर्जुन कैसा भुखता है, अब यह जो सुधी भुखता, इसमें यह नहीं था कि कोई मंदधी भुखता भी होता होगा, और कोई धीहिन भुखता भी होगा, तो सब के लिए गीता हैं, तो इसको समझना चाहिए, तो तो कि गीता सभी उतनिश्दों का सार हैं, इसलिए जो उतनिश्द दर्शन को समझना चाहिए, अर्था जो भारती दर्शनों के मूर अध्या किसके लिए जो भारती दषन का उपनिशद बाइन का वह दो नहीं है? तो अगर आपके उपनिशत दर्शन में रुची नहीं है, सनातम धर्ब में रुची नहीं है, वैजिक दर्शन में रुची नहीं है, तो आपके लिए गीता के पेखार है, क्योंकि गीता तो उपनिशतों का सार है, सभी उपनिशतों का सार है, तो जिसकी उपनिशत में एज आज दश्ट आरहम को वेजग धर्म को जानना चाहिए, और वेज धर्म के नसका मूल आज दर्षन है जिसका विस्टार बाकी स्व है हमारे इस ऋब हर दर्षन हो कि मनुष्य ya दर्षין के इस तनब जो विश्वात रखता है सारे काम असमेरर से आज होते हैं भांती-भांती के सुखों का, सुख सामगरियों का संगर है और भोग है, तो वो फिर बाकी गत्विधी अभी रशी करेगा, अगर किसी ने सोचा कि नहीं, आत्मा है, परमात्मा है, पुनर जन्म है, कर्म पर्ल है, इन सब का ज्यान और मानो जीवन में जिस जहां भी मैं हूँ, मेरा कर्ता भी क्या है, इस कर्ता भी को करने से, मुझे क्या लाब होगा, जो ये सब विचार करता है, वो उपनिशत दर्शन की सरुम में जाएगा, तो उपनिशत दर्शन किसके दिए है, जो ब्रह्मांड के रहस्यों को, जीवन के रहस्यों को, सृष्ट के रहस्य जीवन के नियम को जानना चाहे, जो पुनर जन्म और कर्मफल के नियमों को जानना चाहे, जो आत्मा और पर्मात्मा का स्वरूप जानना चाहे. अब आप कहेंगे कि ये सब तो बहुत ही व्यापक विशा है और आज आप में आना सक्ति क्यों रखा है इसका एक कारण हो ये जो आना सक्ति शब्द है ये विश्वी सताप्दी इस्वी के राजनेताओं ने जरुष से ज़्यादा उचार लिया तो इसकी प्रिस्टफूमी को पहले आप समझें ऐसे हुआ कि सदा से ही जो भी हमारे आचारी होते हैं वो प्रस्थान त्रही पर्टी का अवशे करते हैं ब्रह्मसूत ओप्रिशाद और गीता गीता पर्टी का ज़्यादा लोग भी हो जाती है चुकि उसे गीता की भाषा इतनी संगंबीर शहरी है इतनी सरम है और साथ ही इतनी बूर है तरल भी है और गहरी भी है ये लोग उसे हिंदू घरों में सनातन संसकार वाले घरों में बच्चों को वो शिखाई जाती है कमे पर वो कस्पोकेत होगा जैसे हम साथ ध्याई पढ़ाते हैं तो साथ ध्याई बच्पन में छोटे बच्चे को ही रटा देते हैं हमेरा बेटा जब बिल्कुल शोटा था तभी हम ने उसे अस द्याई रटा कि की आमने सॉएम के ज्यानी होते जाएंगे, अस्तार ध्याई रटने से कोई वह यह करन नहीं हो जाता, इसी प्रिकार गीता को पढ़ने से, संपून गीता, अंठाग्र मुखामिर करने से, सारे 701 लोकों आपको याद हैं, इससे आप गीता के ज्यानी नहीं हो जाते, इससे गीता का बीज गर्शन में साधना से, धीरे धीरे वो ग्यान खेलेगा, आपके संसकार, आप मनुष्य रूप में आए हैं तो कुछ आपके इसले जन्मों के संसकार होंगे तो आकांशा भी होगी, उसके अनुसार आप भोग करेंगे, भोग में भी समय जाएगा, और गीता आगर चित में सुरच्चित है तो ग्यान की और ग्यान जाएगा, तो ग्यान आपके चित में भी जरूप में सुरच्चित रहे, जिससे आपके वक संसारिक पुरुशार्थ में इतने लिमना हो जाएं कि मूल ग्यान भूल जाए, समय समय पर आपका ध्यान जाए, और जितनी आपकी इसकी बैक्ग्राउंड इसकी प्रिस्टभू में जानना चाहिए, नेताओं ने आना सकती सब दिख्यों छुडा, और अब वो नेताओं से बढ़के समाज में अन्यत्र भी फैल गया है, तो इसको ठीक ठीक जानना चाहिए, तो पहदी बात यह है कि जो हमारे आचारी थे, ब प्रम्न सुथ उपनिशव और शेमत भगवत गीता पर टीका करते थे, यह परंपरा थी, चूंकि वही आपके विद्वत्ता का निकट है, कसोटी है, मांदंड है, आपने इन पर कैसे टीका लिखी है, उससे पता चल जाता है कि आपके ग्यान का स्वरूप क्या है, तो किसी समय जब को हिंदू-मुस्लिम तक्राव बहुत हो रहा था, फिर उसी समय ये प्रेंच आए, डच आए, अंग्रेज आए, तो जो सरोसाध हरां संसकारी लोग थे, जो राजनेता नहीं थे, जो युद्ध नहीं कर रहे थे, उनके चित्त में थोड़ा सा पुदा सिंता आ ग संयाज पर जो ज्यान के लिए संयाज लेते हैं, तो सरोसाधारं ग्रहस्त समय भी संयाज ये बहुत करने लगा, अरे दो दिन का मिला है, अरे जीवन थो अकेला ही है, फिर हम जाएंगे, तंब में श्वर है, संब में श्वान है, और जिस समसार कागत की पुड़िया, तो जब यह चला तो लोकमान्य तिलक ने यह तो गीता का दुरुपयोग हुआ तो लोकमान्य तिलक ने यह देख के कि सन्यास की बात कर रहे हैं लोग कीता के नाम से और अंग्रेजों ने कुछ ऐसा परचार कर दिया है कि एक तो महां भारत किसी को नहीं पढ़ना चाहिए और अंग्रेजों के पिठ्ठो जो पंडित या विद्वान लोग बिचे उन्हों अच्छ प्रचार कीतो यह में दिया समय जुख वर समयासी हो जाएं तो लोग नाम तिलक होगा कर। लेकिन उनकी पतिष्ठा को आँच नहीं लगा पाई, अंग्रेजों ने उनके विरुद बहुत प्रचार किया, और यह तो भाया सरकार का द्रोही है, तो यह से चूंटा प्रचार किया, और जो अंग्रेज अत्याचार कलते थे, उसको अगर जांतिकारी मार देते थे, जो कि कि यह तो पिशाच है, और पिशाच है, और हिंदू तो वीर होता है, तो मार देते थे, स्वभाविक है, मारना ही चाहिए, तो इन्हों ने तिलक जी के सिर्पत आरा आरोप डाल दिया, कि यही भारत में अंग्रेश्ट के बेचैनी के विद्रोह के प्रेरक हैं, और जो ख् लोकमान नी की विक्ति हुई उस समय स्वहम गांजी जी ने लिखा है कि लग रहा था कि सारा मुंबई उमर पला है, सारा मारत उमर पला है, लेकिन इसमें गांजी जी को और कुछाणी निताओं को भी इससे लगता है कुछ या तो इर्शा हुई, या द्वेश हुआ, या प्रतिश्पर्धा की भाव ना आई, तो इन समने भी जीता पर चिपने लिख, इनको समझ भी नहीं आया, कि लोकमान नितिलक इतने लोग प्रीकियों है, और लोकमान नितिलक ने ही गणेशोच्व सुरू किया था, यानि सार्जनिक उपास्ना और पूजा के बड़े समार तो जो जो अंग्रेजों के भक्त नेता थे, उनको लोकमान नितिलक से पुतिश्पर्धा हुई, इन लोगों ने भी गीता में लिखना सुरू किया, तो इनने सबने क्या किया, आना सकती, अब देखिए, राजनेताओं का काम ही नहीं है गीता पर लिखना, गीता राजनेत तो जो जो राजनेता है, जो रजो बुनी और तमो बुनी विक्ति है, उसके ये गीता किसी काम की नहीं है, वो तो गीता का इसपर्ष भी नहीं कर सकता, वो तो गीता के मर्म को छो भी नहीं सकता, तो ऐसे लोगों ने गीता पर लिखना शुरू कर दिया, गांधी जी तो तक आगे बढ़ गए कि महा भारत कभी नहीं हुआ था, कौरवार पांड़ों में कोई उद्ध नहीं हुआ था, यह इतिहात नहीं है, सब गप्पय है, कल्पना है, यह सब हमारे मन में कौरवार पांड़ों रहते हैं, यह बुर्फटा पुंबत हैं, तो लोगमान तिलक से प नितिक वेक्टी होने की इच्छा जगई जो कि वह नहीं थे, तो उन्होंने भी आना सथियोग लिख दिया थे, बहुत सारे लोग आए, भाई पर्मानन तो इत्ता से सन्यासी ही थे, तो उन्होंने तो जीता का भाक्ष्य लिखा तो ठीकी लिखा चुकि एक सन्यासी होकर नदिका जुगा रहे थे कि अगर हमारे चित्त में सन्यास आ गया है, वह वेसे सन्यासी नहीं थे, लेकिन चित्त से सन्यासी हो चुका है, जिसको निजी पूछी लोकिक लाब का रूजन नहीं है, उसे भी धर्म के लिए रास्ट के लिए जुद करना चाहिए, उसके लिए करन्तिकाईयों का साथ देना चाहिए, अंग्रेजों का वद्ध करना चाहिए, आत्ताईयों का वद्ध करना चाहिए, आत्ताईयों का वद्ध परम अहिंसा माने जाता है, तो अगर वो जीवित रहेगा तो हिंसा थेलाएगा, तो आत्ताईयों का वद्ध परम अहिंसा करना ह तो भाई पढमानंद ने अज्ताईयों के विरुद्ध जोती जलाई विरुता की जोती जलाई और उन्हों ने भी परवर्द गीता पर बहुत अच्छा बाद दिखा लेकिन अब ये गांधी और बिनोबा और बहुत से और लोग आ गए कुकुर्मुत्तों की तरह और ये सब कि उनको महात्मा कहना शुरू किया और अग्रेजों ने भी एक सर्कुलर निकाला कि अब इनको महात्मा कहा जा जाए तो अग्रेजी प्रभावत बहुता है तो जो हमारे अधियात थे चेत्र के आचारे हैं वदी गांधी चर्भावित हो गए उन्हा नही आख़िए कि अन का ज्यान सामान्य राजनेता के वश्का ही नहीं, वो इसको सम्नेगा ही नहीं, अगर सम्राजनेताओं के ये काम का होता, तो भग्मान कृष्ण ने महाभारत के समय, सम्राज युदिष्ठिर को, महाराज युदिष्ठिर को, पांडमों के सर्वस्वेश्च तेनानी भी और ताशक भी, उनके नेता भी, ऐसे महाराज जिस्ठर को गीता का उप्देश दिया होता, तो उनों में नहीं दिया, तो गीता का उप्देश की एच-कीचे दिया गया, यह जाना चाहिए, एक ऐसा रती, जो जन्म से ही शास्त्रों को जानता है, जिसमें सारी विध्याएं पढ रखी हैं, जो महावीर है, जो बड़ी वीर्ता के साथ अपना पुर्शाद संपन करता है, जो स्वधर्म पालन में कभी नहीं चूकता, जिसके मन में उदाता, वीर्ता, एश्वर, यविध्या, सभी के गुन पूरे उतकर्ष में हैं, इसके बाद उसे कोई संशे होता है, और वो संशे बगा विराज संशे, गाली जी तो इतने इस विशे में इतने मूर्ख हैं, कि उन्होंने कह दिया कि अर्जुन डर गया, अर्जुन कोई डर में होता है, महावीर, परमवीर, अर्जुन, वो किससे डरेंगे, अर्जुन कभी डरेंगा, क्यों, अगर जरा होता तो पहले कभी यूथ नहीं करता, निरंतर यूथ कर रहा है, तो हमारे भाई बतीजे मत जाएंगे, ये भी अर्जुन की कोई डर मही था, अर्जुन तो शास्त्रों में अरंगत था, अर्जुन तो शास्त्र के विद्वान थे, उन्हें तो पता ही था कि जन्चक निरंतर अर्जुन में होता है, आत्मा अजर अमर भिनात्री है, कर्मपल मिलता है, सब कुछ मालूं था, उनको एवल ये सताया कि ये बड़ी संख्या में जो सारे ही स्थेष्ट वीर इस महा भारत युद्व में मारे जाएंगे, उसके बाद की दशा क्या होगी, क्या क्या क्टिप अगर कुल नहीं रहेगा तो संप्रदाय भी कैसे रहेंगे, तो कुलों का ठ्षय हो जाएगा अगर कुल अक्षय होने से सनातन धर्म नस्त हो जाएगा, तो अलुन की चिंता क्या थी? सनातन धर्म का भारत में विलोक नहीं हो, सनातन धर्म शाय नहीं हो, अब मुर्ख लोग क्या बताते हैं? वो अपने भाई और चाचा और ताव को देखा, और साला और जीज़ा को द जो हर्वान शंकर से जिसका दो चुका है, जो इंद लोग जा चुका है, जो सूर्य, मतलब सभी इंद देवता जिसको साठ्षाद वर्दान देते हैं, अनेक देवता वर्दान देते हैं, जो साधना जानता है, गैत्री साधना जानता है, वो उसको पटा है कि सभी को मरना है, तो मरने का सबसे अच्छा उसर है, धर्म युद्ध में छत्री की मृत्यू सर्वात सबसे स्रेश्ट है, आखे सारे ही सनत्री ये जानते हैं, द्वाव नौ पुर्शो लोके, सूरी मंदल भेविनौ, दो प्रिकार के पुरुश हैं, जो सूरी मंदल को भेधन करके उपर जिन चाथ धर्म का पालन करते हुए युद्ध में मरेंगे, तो इनको द्वित्ध में लगोए उनको भीष्म पितामाय में द्वाव और इनके वित्व की कोई चिंता नहीं है, और वो इसकी चिंता की बात नहीं कर रहा, वो कह रहा है, क्या इससे पुर धर्मों का आप देखने ये दूसरे ही अज्याय में क्या कहा है? कहा है कुलक्षय प्रश्चंती, कुल धर्मा सनातना अगर कुलक्षय हो गया इतनी सुदुस्टा सुवार्ष में जायते वन संकरा उसको जोन, भीष्म, अपने चाचा, अपने ताव, इसकी मृत्त की चिंता नहीं है, अपने मृत्त की चिंता नहीं है, वे तो सजा सरहतेली पर रखकर चलते हैं और जैसे वो अपने को भीर मनता है, ऐसे भीष्म को भीर मनता है, ये सब युद्ध में उपस्टित हुए हैं, ये तो बहुत ही गौरोग शाली है, आप देखिये, महाभारत पढ़िये, तो करन जो युद्ध का वालन करता है, कितने गौरोग शाली, वो कहता है ये एक महान ये की है, और उस यग में भाग रेने वाला चत्री पवित्र हो जाता है, तो उसको अपने चाचा ताओ की कोई चिंता नहीं है, उसको चिंता ये हैं कि ये इतने विक्राब पहमाने पर युद्ध हो रहा है, दोनों और से सभी वीर चत्री लगभग, पंकुन जो जो इतके वीर उपस्थित हुए हैं, तो इनके नस्थ होने पर धर्म की रक्षा कौन करेगा, कुल धर्मों का प्रवाय कौन करेगा, तो अर्जुन की चिंता क्या है, एक महा ज्यानी, महा वीर, शास्त्रग्य, जन्म जन्मांतर के तक्ष्य को जानने वाला, आत्मा, प पेष कैसे करता है, अर्जुन जरगया, मनठ जो कायर है, छुत है, उसको अरुभी किला, जता आप उन पसान हो जानी अब गांदी जीष्वेमए कायर रहती थे तो उनको अर्जुन भी कायर दिखता है, अरे बुर्ख। अर्जुन कायर है, महा वीरुईर। तो ये लोग अना सक्थी का क्या करते हैं? अब इसमें से अना सक्थी आएगी. पहरी बात मैं ने बताई कि आजू महावीर, महाग्यानी, महाबुधिमान, अच्छन्द ब्यावारिक, सदा सदा मुपालन करने वाला, वियाग, बिश्रु की चिंता करने वाला कि मैं तक्वालती संब्राट का अनिज हूँ और एक प्रकाल से मैं भी राजा ही हूँ, तो मुझे अपनी समस्त प्रजा के धर्म की चिंता करनी है, प्रजा का धर्म बालन होता रहे है, यह देखना राजा का कत्व निश्रु की चिंता करने वाला, महापराक्रमी, महावीर, महाज्यानी, अर्जु, उसको गीता का उप्रेश दिया गया है, तो गीता का प्रामानी को देश का अधिकारी विरल लोग है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि कोई नहीं पढ़े, हिमाला में सब लोग महीं पहुंचेंगे, इवरेस्ट में, लेकिन जलाक्री में जाएंगे, रिषिकेश में जाएंगे, लक्षमण जूड़ा में जाएंगे, हडवार में जाएंगे, कुछ तो पुन्यलाह होगा, घीता पढ़ने से सबको को पढ़ना चाहिए, लेकिन गीता का जो मूर्त देश है वो किसी महा पराक्रमी, महा ज्यानी, महा वीर के लिए है जुदलब है जुदिश्चर भी उसके पात्र नहीं है इस्तोत्य को जानना चाहिए जब हम इस्तोत्य को जानेंगे तब ये बात आएगी कि मूर्कों ने अना सक्ति का इतने महतों कैसे दिया अना सक्ति, अना सक्ति इसका क्या अर्थ है इन्होंने अना सक्ति को ऐसे कह दिया कि कर्म करते हुए बस आ सक्त मतलब अच्छा पहनी बात कि अना सक्त जो रहेगा वो कर्म करेगा ही क्यों मनुष्य सदार कर्म का विचार करके ही कर्म करता है यह मेरा धर्म है, यह मेरा कर्तव में अथ्वा, यह मेरी लालसा है, इसके द्वारा मैं यह भोग प्राप्त करूँगा अगर वो अच्री विच्टी का हुआ, तो आज्यो भी जन्वानस्वी, कोन्योस्टी सद्विशो में, यक्चे, दास्यामी, मोधिश्य, इत्यज्यान भी मोहिता, और अगर देवी संपत्ति का हुआ, तो स्वकर्मानातम अभ्यार्च से धिन दो प्रकार से कर्म किये जाते हैं, यानि इसलिए करते हैं, कि भर्वान में इस जो स्वकर्मानातम अभ्यार्च से धिन बिन्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् ब़गवान की अर्चने करते हότεं दाहिता हूं। अपने कर्म के दोरा आप अर्चना करते हैं भागवान कीू. जिस समय आप स्वधर्म पादन करते हैं तो वह भगवान की अर्चना है। म्यादें की प्लति अनाधर है। तो इसलिए आजन को यह सब पता था, जो कर्म करेगा वो कर्म के विशय में चिंतान अभश्य करेगा, अनास्त्क तो केवल ये कहा है कि अनाश्चिता कर्मफलम कार्यम कर्म करोथिया। असन्यासी चयोगी चया ननिरघ्डियज न चाक्त्रिया। कर्म्थल पर आशित होकर आप काम नहीं करिए, बस यह है, क्योंकि कर्म्थल आपके बश्में नहीं है, वो कोई उप्देश नहीं है, कर्म्थल के आशित मत हो, यह कोई उप्देश नहीं है, उप्देश दिया ही नहीं जाता, यह तो तक्ष बताया है, कि यह ऐसा है, पहली कि जो भी कर्म करते हैं, वो आप अकेले नहीं करते हैं। कि परने कर्में बहुत सारी शक्तियों का, समाज का, हमारे संभल्यों का, हमारे परियों का, हमारे शक्त्रों के तब का योगताने जो कर् प्रतेघ कर्म के पीछे सद्र दे उपस्ति थे, जिसको हम कभी नहीं जान सकते। अदुश्य अग्ये जिसको जानना मनुष्य के वसका नहीं है, क्युक्कि मनुष्य, हुआ हे और वह बिराट है। हमाले को उसका एक धेला नहीं जान सकता। तो हम लोग दैवों को कोई भी नहीं जान सकते, तो कर्म तो ऐसे होता है, तो इसलिए कर्म थल कैसे होगा, कर्म थल भी बिमिद सक्टियों पर निरुबर है, अकेले आप कर्म नहीं कर रहे हैं, और अकेले शूंज में आप कर्म नहीं कर रहे हैं, इसलिए थल इस पर लोगों के सामर्थ क्या है और सामर्थ हींता क्या है और महाकाल का जो प्रवार है उसमें क्या घटना होनी है तो कि अंत में ये संकून स्रिष्ट भर्वान से प्रवर्वान से प्रवर्वान ने संकल्प किया है कि स्रिष्ट प्रवर्वर्वान से इसलिए प्रवर्वान का सं और उसका फल भी आप पर निरभर नहीं है, फल बहुत सी शक्तियों, बहुत सी इस्थितियों और देल पर निरभर है, इसलिए कहा है, कि फल कर्मने वाली कारस्ते, मापले शुकदा चमा, आपका अधिकार केवल सथम पालं में है, कर्म में है, अथवा सथम से विमुक्ता भी अधिकार है, जो fajत कहिर के लोगों की आदत है, तो वहीं होता है, मनुष के अधिकार में क्या कर्म है, फल उसके अधिकार में ही नहीं है, यह बात कहीं कहीं. यह क्या है यह होता है जैसे सूर्य पूरु में उगता है, सूर्य डूबने पर रात होती है, इस तरह कि जो सारवाउम कतन है, उसी तरह यह है कि कर्म में आपका अधिकार है, फल में अधिकार नहीं है, यह सारवाउम कतन है, यह एक युनिवर्सल स्टेटमेंट है, इसमें को इच्छा है करो लोगों के कर्मों के समझे से कौन सा उस समय खटना कर्म बन जा है अधरिश्य में क्या खटित हो रहा है शूख्यू शक्तियां उस समय क्या हिरने लेती हैं इस पर निरुपर है तो कर्म सर्में आपका अधिकार नहीं है इसलिए कहां कि भाई खलकी आसक्तिके बीना कर्म करो बस आसक्तिके बीना क्यों कर्म करो नहीं करना है तो मत करो आसक्ति पाल लो लेकि तुम्हेरा उसमें अधिकार नहीं तो आसक्ति पालना मूरता है क्योंकि जो चीद आपकी हरी नहीं है, आपके बश हमें नहीं हैं। आप अपने डिप्रेशन में ज़ले जाओगे, मुक्षन हो जाओगे, तनाव में जले जाओगे, पुर्ड़ा में जले जाओगे इसलिए बताया गूर रहें। अनंदित रहें, खल कुछ भी हो, आप पसंद रहें कि मैंने कर्म हली भार की संपाज़त किया है, तो कर्म खल में आपका अजिकार नहीं है, ये एक गीता का, आज कल की भास्वा में कहना बैग्ज्यानिक विसलेशन है, परंपरागत भास्वा में कहेंगे सुठ्ष्म और करो, अरे, तुमने देश का विभादन स्विकार किया, आनासक्त रह के किया था, और लाकों लोग मारे गए, हठ्याहे हुई, तुम आनासक्त थे, तुम आनासक्त थे कि उससे कोई सौ्ध़बाजी कर रहे थे, अंग्रेज़्ों से, तो ये जो आनासक्त का नाटक है, और तो इसलों वह मां रूय कोषर आपकी। आपके द सक्षट आएब में टृण। एक बीजे енаे लत दुद्सु हो Kenny 1 शुर्या शुश सवु देवीब интересно करन के में भीता और कि बीजे पिवीदということで वो कोई नया कर्म करेगा ही नहीं, है ना, कहा है ना, अनारंभ, किसी कर्म का अरंभ नहीं करेगा, जो सच्मुच अनासक्त है, वो तो कर्म का अरंभ भी नहीं करेगा, जो क्यों कर्म करें, प्रथे कर्म किसी में किसी आसक्ति से ही होता है, वो आसक्ति धर्म में हो सकती है, अ आपको कर्म में आ सकती रखनी ही चाहिए, कर्म में आ सकती नहीं रखनी चाहिए, कर्म में आ सकती है, क्या ये मेरा स्वधर्म है, या परधर्म है, पधा मैं नम्से या परधर्मों भया हुआ है, तो मैं स्वधर्म करने जा रहा हूं या परधर्म, कर्म के पुछी सदा प्रे कि यह रूप करना है उसके बारे में खूब बिचार करना चाहिए ये मेरा स्वधर्म है या नहीं है, मैं किस जाजी में हूँ, किस कुल में हूँ, किस वरण में हूँ, किस आश्रम में हूँ, उस समय मेरा क्या करतव है, स्वयम जाने, अंताह करन से जाने, जो स्वेस्ट लोग हैं, उनके लिए अंताह करन ही प्रमान है, कहा है, अंताह करन ही लेकिन अगर आप इतने विख्षित नहीं हैं तो गुरू से, माई दर्शक से, माई दर्शन लिजिए, कर्म के विशय में सदा चिन दर्शन करना चाहिए, और यह जो अनासक्त का नाटक चला रहा है, अनासक्त हो के कुछ भी करो, अनासक्त हो के कुछ नहीं कर सकते हैं, इसक आपने अनासक्त रहके चोड़ी की, तो ठीक है, आपको राजा सजय देगा, आप अनासक्त रहके सजय भूदी, इसके लिए योग दर्शन में एक कथन है, आप अनासक्त रहकर अगर पाप करते हैं, तो अनासक्त रहके नरक में चले बाना, वो पुल कहे पाप करे, और जो अनासक्त रहकर परधर्म करता है, अधर्म करता है, विधर्म करता है, उसको अनासक्त रहके नरक में चाहिए, गांदी जी ने अगर अनासक्त रहकर जोश का विभादन कराया, तो उनको अनासक्त रहके लोगों की ठूतू सुननी चाहिए, गालियों सुननी चाहिए, कल अनासक्ति का नाटक बंद होना चाहिए, यह केवद दर्शन की एक सूक्ष में ब्याक्षा है, और मुख्य तो यह है कि खल में आपका अधिकार नहीं है, इसलिए आप कोई भी कर्म, खल को आफशित रख करना करिए, यह नहीं का कि खल का चिंतन मत करिए, अनाफशिता कर्म कार्यम कर्म करोतिया, तो सन्यासी जोगी जोगी जो ना निरगने न चाक्रिया, कर्म फल के अनाफशित जो कर्म करता है, यानि आपका जो स्वधर्म है, वो इसलिए नहीं होना चाहिए कि इससे हम फल मिलेगा, अथवा हम यह काम नहीं करेंगे, हमें फल नहीं मिलेगा, फ करता है वहीं समयाती है वो नियरगनी है यह नहीं हक्री है यह नहीं इससे कोई अर्ख नहीं लेकिन यह जो अना सक्तिका खेर लोगमा म्य तिलक के कर्म्योग के उत्तर में। राजनेतिक चैनल के कारण राजनेतां ओने गीटा पर उतने शुरू कर दिया यह महां अनत है और जिन लोगों से आपका संबंध है, जिनके जीवन पर आप प्रखाव डालते हैं, और जो आपके जीवन में प्रखाव डालते हैं, वो कुटुम है, बसुधरी कुटुमुकम किसको कहा है, सन्यासी के लिए, जिसका कोई नहीं है, जो किसी को अपना प्रखाव डालत आपने प्रखाव डालते हैं, जो एकड़म र्राह्मनी भाव को हो गया है, उसके लिए खुझरी कुटुमुकमुकम, अगर आप किसी से नहीं रिलेटल है, किसी से कोई संभन्थ नहीं है चित तर्दम ब्रावनी भूत है तो वस्वयू कुटंबकम है मुर्ख यह थोड़ी की संसार से हमारा पूरा राग है ज्रेश है और वस्वयू कुटंबकम कैसे होगा वो तो संसार में कोई आपको तिंदाज बाजा डाल रहा है दिंदाज आप को बाजित कर रहा है कर्म के लिए तो यह तो जार्षित कसान है अना सक्ति वस्वयू कुटंबकम यह जब राजनेता बोड़ता है तो बहुत खतर नाक होता है और बहुत प्रोज़ता कोंडि भी बोसकते है तो अना सक्ति योग का स्वरूप यह है कि आप ज्ञान को करें हैं और फल पर आश्षत रहेकर कर्म नहीं करें। कभी भी पल पर आप कादिकार नहीं है, बस इतना है, लेकिन अनासक्त हो कर हम कुछ भी करेंगे, अनासक्त हो कर हम चोड़ी करेंगे, अनासक्त हो कर हम देश का विभाजन करेंगे, अनासक्त हो कर हम चुनाओं में बूथ कैप्चर करेंगे, केजरिवाल कह दे कि हमने अनासक तो ये अनासक्ति का जो नातक है, ये कुछ मूर्ख भी उसमें फंस गये हैं, लेकिन जादतर ये बदमाशों का नातक है, अनासक्ति योग का मुन्स वरूप ये है, कि जो बहुत उन्नत है, जिसने अपने सभी धर्मों का पाला निष्ठा से कर लिया है, और जो ग्यान की अनासक्ति किसी कर्म में नहीं है, बालबच्ची पालने में नहीं है, संतान को पढ़ाने में नहीं है, सास्ता चलाने में नहीं है, भासन देने में नहीं है, भासन भी एक आसक्ति है, मैं भासन दे रहा हूं, ये सोच के कि ये विचार पहलें, ये देश के हित्में है, आप अब हमसे बातन करा रहे हैं, यह सोच जिए कि इस देश में हिंदु धर्म की सरातन धर्म की कोई चेपना पहलेगी, सब कोई विचार से, इसमें क्या आना सकते हैं, हम सब पूरी तरह आ सकते हैं, और आना सकते योग के नाम पर, जो पाखा निचला है, उसके विशह में मैंने कर दिया, एक तो यह आर्जुन के लिए उपदेश था और तुस्रे उसमें के आना सकते नहीं है, उसमें फूरा भीबूत योग है, अक्षारपहम योग है, सांख योग है, कर्म योग है, सारे दर्शन का पतिपादम है, उस विराग्न दर्शन के संदर्म में यह सब है, आ आजकर बहुत चला हैं, अपने आपको धार्मिक कहने वाले लोग कहते हैं, हम तो अना सक्त रहकर काम करते हैं, अरे मूर्ग, अना सक्त रहकर काम करने किसने कहा है, आप पहले जानिये कि जो आप कर्म कर रहे हैं, वो उचीत है या अनुचीत, सही है या गला, साफ्र सम्मत है अनासक्त रहेकर करने से कुछ नहीं होता, क्या कर रहे हो, उस पर सबकुछ निर्वर है, अनासक्त योग के स्वरूप के विशे में समझे इतनी मैंने बताया, अब आपकोई प्रक्त नहीं हो तो बताईए। अब भक्त और सका बन जाएंगे तो सारे रहस्य खुल जाएंगे। संकराचारी को सब लोग बड़ा ज्यान मारक का मानते हैं ना, और संकराचारी में देवी, लक्ष्मी, सरस्वती, दुर्गा, संकर, गहे, सबकी तो इस्तुती लिखी हैं। सारे मंदिरों में संकराचारी के लिखे इस लोग को भजन गाये जाते हैं। और ये किल्ट बनाए हैं, क्रिट बनाए हैं। संकराचारी से बला भंत कोई नहीं है, शंकराचारी से बला ज्यानी कोई नहीं है। और जितने बाकी भी जवाचारी हुए हैं, चाहे वह मद्वाचारी हों, चाहे रामानुदाचारी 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 हों, चाहे रामान जो सम्मान न करे वो लोग की रानकेश्व में पंसा हुए लालका हो में थाए अदि संकरा चारी ने जगनतास्ट कम लिखी, अदि संकरा चारी ने जगनतास्ट कम लिखी, मध्वाचारी रादी संकरा चारे के जीवनी लिखी सब भ्राम्य हुले इस था गीता जहांपर बोली गई है वहांपर जाकर उन्होंने मठके सापना करी ताकि लोग विश्वात आइखी ब्याक्या ताइस के पिड्राणों एक आझा के लिए होती है व्याख्या का उदेश इक्ताय सी भूधीक इंटलेक्टूल एक्सलाइज है जो अधीक षोट रो neither बना Oklahoma USB जो जञान वो ब्याख्या से परे है, ब्याख्या से आप उस इस्तर को प्राप्त करते हैं, कि आपके चित में ज्ञान थासित हो जाता है, ज्ञान तो एक साथ थासित होता है, तो योग का विद्याती हूना, ज्ञान तो चित में ऐसे प्रकाशित होता है, यह सारी याक्ताएं हैं, यह बाध्धिक व्यक्षाहं हैं, इसे लिए शंकराचारी में सबसे जय्दा बाध्धिक व्यक्षाथ लिखा क्या? वाग वाइखरी शब्द जरी सब गर शलम् वैड़ु स्यम् वेजुछ न दर跟你 न तुमुकतों यह तु शन्कराचा रेने का लिए जीवन बर वाग वाइखरी तुन्हें Vietnamese तक लिखे उन्होंने हमतमें क्या लिखा वाग वैखरी शब्द रि शाथ्य व्याख्यान काुशलम वेदुस्याम, विद्वानों का वेधुष्या, गूँख थे 1952 न तु मुख थे कि मित भुडूगे, ग्यानी कैसा चलता है कैसे उठता है कैसे बैटता है। कैसे नराज होता है, कैसे प्रसंद होता है, सब के महत्व है। तो इसलिए संत का स्थान पंडित से भी उंचा इसलिए माना गया है कि उसे प्रकाश दिखता है, ये सब विद्वत्ता भी भोग है, प्रकाश तो प्रकाश है वह भक्त को ही होता है, इसलिए हर ग्यानी आंत में भक्त होता है. बहुत ही सुन्दर, आज बहुत ही सुन्दर आपने बाट खिया के लिए इसकी, और दर्शकों इसका जरूर आब होगा, अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको कमेंट करेगा, इस तरह के सीरीज और रखेंगे हम लोग, हमारे बहुत सारे वीडियोज हैं पुराने गीत का दुरुप्योग ना करें, सभी राजनेताओं को बोलना चाहिए और जो आप लोग कर्म पर ज्यादा ध्यान दीजिए, और प्रवचन पर थोड़ा कम राजनेताओं के लिए, तो राजनेताओं को गीता पर भाषां करने का अधिकार नहीं है, वो नहीं देना चाहिए, क नकुल ने भी नहीं दिया, लेकिन सरदेव ने दिया, सरदेव ने जरूर किया, तो थैंक यू आल बरी मुच, नमस्ते, जय जगनाथ, एंड कीप, डू लाइक, शेर, सब्सक्राइब, जय जगनाथ, जय जगनाथ, जय जगनाथ, सब को चलों के बारे में पता लगें झाल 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 झाल